जाने अनजाने में रूमर्स मीडिया में चल रहे हैं कुछ सेक्शंस में कि गैस फिर से लीक हुआ है, सेकंड लीकेज हुआ है। मैं बड़ा स्पष्ट करना चाहता हूं कि ऐसा कुछ नहीं हुआ है, कोई सेकंड लीकेज नहीं हुआ है। ये जो प्रोसेस है इसको न्यूट्रलाइज करने की, उस प्रोसेस में थोड़े फ्यूम्स निकलते हैं, वो आगे भी थोड़े बहुत निकलेंगे, वो बहुत ही मिनिमल होता है, वो कैंपस के अंदर ही, वो जो साइलो है उसके आसपास ही रहता है। हवा से स्मेल जरूर जाता है, उससे ये आकलन कर लेना कि सेकंड लीकेज हुआ है सरासर गलत है। और मुझे आ, मैं अपील करूंगा वैसे मीडिया से जो इसको खबर को चलाने की कोशिश कर रहे हैं कि इसको तथ्य को पहले पता करें और इस तरह का आ, कोई न्यूज ना दें जिससे अननेसेसरी लोगों में भ्रांति फैले, पैनिक फैले। तो ये पहली बात। दूसरी बात, जो रोड मैप है वो लोकल प्रशासन के साथ हम लोग तय कर रहे हैं। अभी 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 वहां के टूरिज्म मिनिस्टर वहां आए हुए हैं, वो भी समीक्षा कर रहे हैं, जो आंध्र प्रदेश के टूरिज्म मिनिस्टर हैं। जैसा कि मैंने पूर्व में कहा था कि ये काम जो है मिलजुल कर हम लोगों को स्थानीय प्रशासन, स्टेट प्रशासन और सेंट्रल गवर्नमेंट के जितने भी नुमाइंदे हैं, जितने भी अफसरान हैं, सब मिलकर कर रहे हैं। वहां दो कमांडेंट कैंप कर रहे हैं, सीबीआरएन के जो एक्सपर्ट कमांडेंट है फिफ्थ बटालियन के, वो कैंप कर रहे हैं। नीरी के तीन साइंटिस्ट्स हैं और कमांडेंट सीबीआरएन के साथ भी चार एक्सपर्ट्स हैं। जो लोकल कमांडेंट है विशाखापट्टनम जुरिस्डिक्शन जिनका है, जो विजयवाड़ा बैठते हैं, वो भी वहां पर हैं, उनके डिप्टी कमांडेंट भी हैं और NDRF की पूरी टीम है। और जैसा कि मैंने पूर्व में कहा था, ये NDRF की टीम पूरी तरह से वहां कैंप करेगी, स्थल पर ग्राउंड जीरो पर कैंप करेगी और तब तक बनी रहेगी जब तक स्थिति पूर्णतः सामान्य न हो जाए और स्थानीय प्रशासन ये न कहे कि अब आपकी जरूरत नहीं है।